Hello and welcome to Bollywood वाला, I am Sonam, दोस्तों, The Woman in the House Across the Street from the Girl in the Window, इतना बड़ा टाइटल है यार, याद रखने में टाइम लग जाएगा, बट ये नया एक English Web Series है, जो Netflix पे Stream हो रहा है, I've just finished watching it, यार, मैं आपको बताता हो, आपको ये Series स्टार्टिंग से लेके, क्लाइमाक्स तक, engaging लगेगा, interesting लगेगा, thrilling लगेगा, exciting लगेगा, entertaining भी लगेगा, लेकिन यार, जैसे ही क्लाइमाक्स में वो suspense खुलता है, कि भाई, कातल कौन है, murder किसने क्यों, आप जैसे ही देखोगे, भाई, ये suspense था, unbelievable, क्या, कुछ भी बना के रख दिया, कुछ भी लिख के रख दिया, ऐ क्लाइमाक्स ने पूरा शो बिगार दिया, वो suspense ने पूरा शो बिगार दिया, suspense कर, grand revelation ने पूरा सब कुछ बंकस बगवास कर दिया, मतलब, क्या यार, और वो grand revelation होने के बाद, जो आप एक action scene दिखा रहे हो, वो तो, ओफ, यार, मतलब, unbelievable, कुछ भी चल रहा था, मतलब, still, until the climax happens, it will engage you, excite you, thrill you, entertain you, to a certain extent, yes, definitely, yes, and सबसे बड़ा USP इसका duration है, यार, 8 episode है, और जो pacing किया है, हर एक episode का जो average duration है, 20 to 25 minutes है, मतलब, जल्दी जटपढ आप खतम कर सकते हो, so, देख लो, but climax ऐसा है, वो आप मन में रख देना, climax में आते, आते, unbelievable चीज आप देखो के, आप बोलोगे, कुछ भी बना कर रख दिया, Kristen Bell, जो lead actress हो, उनका acting अच्छा लगा, बाकी सभी लोगों ने अच्छा acting किया, but, या, writing, I'm still going with 2.5 stars, अगर आपने देखा है, तो मुझे लिख कर बताना, आपको ये series कैसे लगा, हाँ, disclaimer देदू, गपागप scenes है, तो सोच समझ के भा झाँ, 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 झाँ.